सिपाही भर्ती परीक्षा में एक नया अपडेट सामने आया है। क्या है वो अपडेट बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं प्रार्थना कुमारी और आप देख रहे हैं deswanews. जैसा कि सिपाही भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया गया था, कई सारे छात्र छात्राएं इस बात से मायूस होकर बैठे थे कि जो परीक्षा रद्द हो गई है और आगे की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। अब उसी पे एक खुशखबरी सामने आई है, वो ये है कि नई परीक्षा की तारीख की घोषणा कर दी जा चुकी है। आपको बता दें कि तीन दिनों तक दो पालियों में ये परीक्षा ली जाएगी और क्या कुछ है खास बातें, आइए आपको बताएं इस रिपोर्ट के द्वारा।
bihar में रद्द हो चुकी सिपाही भर्ती परीक्षा की नई तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। केंद्र चयन पार्षद सिपाही भर्ती ने इक्कीस हजार तीन सौ इक्यावन पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा की नई तारीखों की घोषणा कर दी है। तीन दिनों तक दो पालियों में परीक्षा आयोजित की जाएगी। सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने के बाद मंगलवार को सरकार ने एग्जाम को रद्द कर दिया था। केंद्र चयन पार्षद सिपाही भर्ती की तरफ से जारी सूचना के मुताबिक पहले दिन 26 नवंबर 2023 को दो पालियों में परीक्षा आयोजित की जाएगी। प्रथम पाली सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक होगी। सुबह 8 बजे तक अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा, जबकि दूसरी पाली दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक होगी। इसके लिए अभ्यर्थियों को दोपहर 1 बजे परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। वहीं दूसरे दिन की परीक्षा 3 दिसंबर 2023 को होगी, जबकि 10 दिसंबर 2023 को तीसरी परीक्षा आयोजित की जाएगी। लिखित परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवारों के ई प्रवेश पत्र पार्षद की वेबसाइट पर 15 नवंबर से उपलब्ध होगी। उम्मीदवारों को अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर उसकी प्रिंट कॉपी परीक्षा केंद्र पर ले जानी होगी। उम्मीदवारों को डाक से प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। परीक्षा केंद्र पर उम्मीदवारों को प्रवेश पत्र की कॉपी के साथ ही फोटो युक्त पहचान पत्र भी प्रस्तुत करना होगा। प्रवेश पत्र में फोटो स्पष्ट नहीं होने की स्थिति में अभ्यर्थियों को अपना दो फोटो भी लेकर जाना होगा। जो अभ्यर्थी किसी कारणवश पार्षद की वेबसाइट से ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, वे पार्षद के कार्यालय पहुंचकर डुप्लीकेट ई प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थियों को आवेदन पत्र की पावती रसीद और फोटो पहचान पत्र प्रस्तुत करने के साथ ही अपने खर्च पर ई प्रवेश पत्र हासिल कर सकते हैं। सभी परीक्षा केंद्रों की सूची 15 नवंबर से पार्षद की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। अभ्यर्थियों को परीक्षा के बाद भी प्रवेश पत्र को सुरक्षित रखना होगा, क्योंकि बाद के चरणों में इसकी मांग पार्षद द्वारा की जा सकती है। लिखित परीक्षा से संबंधित ओएमआर शीट को भी पार्षद की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। Bureau report, Deswa news.
तो नई तारीख की घोषणा से कई सारे छात्र छात्राओं को राहत मिली है। अब वो जमकर इसकी तैयारियां करेंगे, लेकिन देखना ये भी होगा क्या पिछली बार की तरह इस बार भी कोई गड़बड़ी हो सकती है। तब तक के लिए देश दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे deswanews के साथ और हमें दे इजाजत। धन्यवाद।